दोस्तों, ये कहानी मैंने माँ पे बनाई है। माँ तो माँ होती है। एक बार कहानी को अंत तक जरूर देखिएगा, आपको मजा जरूर आएगा। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, लाल वाला बटन दबाएं, फ्री है, पैसे नहीं लगते हैं। और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। कुंदन काफी गुस्से में गाड़ी चला रहा था, उसके आंखों में आंसू थे। वह कुछ सोच रहा था क्योंकि अपनी पत्नी से कुछ अनबन करके आया था। गुस्से में सड़क पर गाड़ी दौड़ाए जा रहा था, मंजिल का कुछ पता नहीं था। वह नहीं जानता था उसे कहां जाना है। बस अपने ख्यालों में खोया हुआ गाड़ी तेज रफ्तार में भगाया जा रहा था और रह रह के उसे आज अपनी मां की बहुत याद आ रही थी। वो मां को बहुत याद कर रहा था। काश मां होती तो आज ऐसा होता, मां होती तो आज ऐसा होता। मां आज उसके साथ नहीं थी। वह अपने मां के खिलाफ शादी करके शहर आ गया था घर बसाने के लिए और मां को गांव में छोड़ दिया था। मां उसकी अकेली गांव में रहती थी। उसे उस बात का बहुत आज अफसोस हो रहा था। तड़प रहा था मां से मिलने के लिए क्योंकि आज अपनी पत्नी से कुछ अनबन करके आया था। सीधे गाड़ी अपने गांव की तरफ मोड़ दी गुंजन ने। सोचा आज मां से मिल के आऊंगा और मां को कुछ सरप्राइज देकर आऊंगा। बहुत दिन हो गए हैं मां से मिले हुए। बस कुंदन गांव की तरफ गाड़ी तेज रफ्तार में बढ़ाया जा रहा था और यही सब सोचता हुआ जा रहा था। गांव से कुछ दूरी पर उसने गाड़ी को रोक दी और सोचा कि मैं चुपचाप अपने मां के पास जाऊंगा, उसे मैं खुश कर दूंगा। दबे पांव वह अपनी मां के पास जाने लगा। गांव वाले सो चुके थे। गांव में बहुत जल्दी लोग सो जाते हैं और वह तो काफी समय हो चुका था, तो गांव वाले सब सो चुके थे, बेस्वाद नींद में थे। गुंजन अपने घर के पास जाकर दरवाजा धीरे से खटखटाकर मां मां पुकारता है। एक बूढ़ी औरत दरवाजा खोलती है, शायद गुंजन की मां थी। और मां के चरण को स्पर्श करता है और मां के गले से लग जाता है और फूट फूट कर रोने लगता है। मां उसे घर में ले जाती है। मां उसके लिए उसके मनपसंद का भोजन बनाकर रखी है। वो भोजन करता है, खाता है और मां से खूब बातें करता है। पूरी रात बातें करता है। सुबह होने वाली होती है, गुंजन की आंखें बंद हो जाती है, वो सो जाता है। थोड़ी देर बाद धूप उग जाते हैं। गुंजन उठता है, देखता है घर में काफी गंदा माहौल है, कचरे बिखरे पड़े हैं, यहाँ वहां गंदगी फैली हुई है। जिस बेड पे सो रहा था वो बेड भी काफी गंदा था। गुंजन ने सोचा शायद माँ को आंखों से दिखाई नहीं देता, इसलिए साफ सफाई नहीं करती होगी। अब मैं जाऊंगा तो अपनी माँ को अपने साथ लेकर जाऊंगा। माँ माँ चिल्लाते हुए गुंजन घर में इधर उधर भटक रहा था, पर माँ कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। और बरामदे पे आ गया। शंभू काका रास्ते से जा रहे थे। उसने कहा, शंभू चाचा, शंभू चाचा, आपने मेरी माँ को देखा क्या? आपके घर पे आई है क्या? मैं रात में आया, यहाँ पे रुका और माँ मुझे खाना खिलाकर अभी अभी गई है।
वो आई नहीं, आज मैं अपनी माँ को लेने आया हूँ। शंभू काका ने कहा, तुम रात में आए हो? रात में आए हो तो क्या तुम्हें पता नहीं कि तुम्हारी माँ मर चुकी है? दो महीने पहले हमने तुम्हें बहुत खोजने की कोशिश की, पर तुम घर छोड़कर भाग गए थे। तुम्हारा कोई अता पता नहीं था और तुमने माँ से कभी संपर्क भी नहीं किए। तो हम गांव वालों ने और सबने मिलकर तुम्हारे माँ का अंतिम संस्कार करवा दिया, क्रियाक्रम करवा दिया। तुम नहीं आए बेटा, तुम्हारी माँ कहाँ से आएगी? तुम्हें भ्रम हुआ है। अब गुंजन के सामने रात का पूरा दृश्य उनकी आंखों के सामने घूम गया। वो सोचने लगा कि माँ क्या है, माँ तू कहाँ है? उसने उसके मनपसंद के भोजन बनाए थे। क्या माँ जानती थी कि आज उसका बेटा दुखी है, वो आने वाला है, इसीलिए उसने उसके मनपसंद के भोजन बना रखे थे। गुंजन सर पकड़कर वहीं बैठ गया। उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई थी। माँ तो रही नहीं, पर उसे एहसास करा गई कि बेटा, माँ तो आखिर माँ होती है। माँ तो मरकर भी बेटे के लिए वापस आती है। बेटा सिर्फ एक आवाज लगाए। मेरा मोटिव सिर्फ इतना है दोस्तों कि अपनी माँ को ना छोड़े। अपनी माँ अगर बूढ़ी हो जाती है तो उसकी सेवा करे। किसी के प्रेम में माँ के बरसों को बरसे बरसों के प्रेम को मत भुला दे। कृपया अपनी माँ का ख्याल रखें, क्योंकि माँ एक बार मिलेगी, दोबारा नहीं। माँ खरीदने की चीज नहीं है, और माँ तो माँ होती है। वीडियो कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने मित्रों में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं बहुत जल्दी एक गिफ्ट की घोषणा करने वाला हूं आप लोगों के लिए। मैंने कमेंट्स से एक सेक्शन से एक अपने व्यूअर्स को उठा रखा है, मैंने उनके लिए गिफ्ट की तैयारी कर रखी है। मैं बहुत जल्दी एक वीडियो में ऐलान कर दूंगा। तब तक के लिए हमें आज्ञा दे। धन्यवाद।